Hi guys, how are you? I hope all of you are doing well. आज phrasal verb की क्लास का Day 30 है। आज की इस वीडियो में हम look से रिलेटेड phrasal verbs पढ़ेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने कीप से रिलेटेड phrasal verbs पढ़े थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। चलिए पहले look की फॉर्म्स देख लेते हैं। Look की फॉर्म्स होती हैं look, लुक्ड, लुक्ड। चलिए अब phrases देखते हैं। पहला phrase है look आफ्टर। Look आफ्टर का उर्दू में मतलब होता है देखभाल करना। फॉर एग्जाम्पल, वो अपने अब्बू की देखभाल करता है। ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। वो अपने अब्बू की देखभाल करता है। He looks after his father. S का यूज इसलिए हुआ है क्योंकि ही, she, it या फिर कोई सिंगुलर नेम हो उसके साथ हम एस या एस का इजाफा करते हैं। एक और देखते हैं, मैं तुम्हारी देखभाल करूंगा। ये फ्यूचर इंडेफिनेट का सेंटेंस है। इसमें हम विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। मैं तुम्हारी देखभाल करूंगा। I look after you. चलिए नेक्स्ट phrasal verb देखते हैं जो कि है look फॉरवर्ड। Look फॉरवर्ड का उर्दू में मतलब होता है बेचैन होना, यानी किसी चीज़ के लिए एक्साइटेड होना। फॉर एग्जाम्पल, बच्चे हमेशा अतवार के लिए बेचैन होते हैं। ये प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। बच्चे हमेशा अतवार के लिए बेचैन होते हैं। Children always look forward Sunday. एक और देखते हैं, मैं गिफ्ट के लिए बेचैन हो रहा हूँ। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज करेंगे। मैं गिफ्ट के लिए बेचैन हो रहा हूँ। I am looking forward for the gift. चलिए नेक्स्ट phrasal वर्ब देखते हैं जो क्या है look आउट। Look आउट का उर्दू में मतलब होता है ज़रा ध्यान से। ये वैसे एक एक्सप्रेशन है। फॉर एग्जाम्पल, ज़रा ध्यान से फर्श पर पानी है। ये प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। ज़रा ध्यान से फर्श पर पानी है। Look out, there is a water on the floor. एक और देखते हैं, ज़रा ध्यान से किचन में आग है। ये भी प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। ज़रा ध्यान से किचन में आग है। Look out, there is a fire in the kitchen. चलिए नेक्स्ट phrasal वर्ब देखते हैं जो कि है लुक फॉर। Look फॉर का उर्दू में मतलब होता है तलाशना, यानी किसी चीज़ को तलाशना या किसी चीज़ की तलाश करना। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक नौकरी तलाश रहा हूँ। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज करेंगे। मैं एक नौकरी तलाश रहा हूँ। I am looking for a job. एक और देखते हैं, वो किताबें तलाश चुका है, यानी किताबें तलाश कर चुका है, काम मुकम्मल हो गया है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है। इसमें हम हैज़ के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करेंगे। हैज़ इसलिए क्योंकि ही, she, it या फिर कोई सिंगुलर नेम हो उसके साथ हम हैज़ का यूज़ करते हैं। वो किताबें तलाश चुका है। He has looked for the books. चलिए नेक्स्ट phrasal verb देखते हैं जो कि है look इनटू। Look इनटू का उर्दू में मतलब होता है झांकना। फॉर एग्जाम्पल, वो मोबाइल में झांक रहा था, देख रहा था कि क्या चैटिंग हो रही है। ये पास्ट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज़ करेंगे। वो मोबाइल में झांक रहा था। He was looking into the mobile. एक और देखते हैं, क्या तुमने कुएं में झांका? ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे क्योंकि ये इंटेरोगेटिव का सेंटेंस है। क्या तुमने कुएं में झांका? Did you look into the well? चलिए नेक्स्ट phrasal वर्ब देखते हैं जो कि है look एट। Look एट का उर्दू में मतलब होता है घूरना, यानी किसी को मुसलसल देखते रहना। फॉर एग्जाम्पल, वो मुझे घूर रहा था। ये पास्ट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज़ करेंगे। वो मुझे घूर रहा था। He was looking at me. एक और देखते हैं, क्या तुमने उसे घूरा? ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे क्योंकि ये इंटेरोगेटिव का सेंटेंस है। क्या तुमने उसे घूरा? Did you look at her? चलिए नेक्स्ट phrasal वर्ब देखते हैं जो कि है look down on. Look down on का उर्दू में मतलब होता है गिरी हुई नज़रों से देखना, यानी दूसरे को खुद से कमतर समझना, अपने से नीचा समझना। फॉर एग्जाम्पल, मुझे गिरी हुई नज़रों से मत देखो। ये प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। मुझे गिरी हुई नज़रों से मत देखो। Don't look down on me. एक और देखते हैं, उसे गरीबों को गिरी हुई नज़रों से नहीं देखना चाहिए था। चाहिए के लिए हम शुड का यूज़ करेंगे। यहाँ पर पास्ट की बात हो रही है तो पास्ट के लिए हम हैव का यूज़ करेंगे और साथ में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ भी करेंगे। उसे गरीबों को गिरी हुई नज़रों से नहीं देखना चाहिए था। He shouldn't have looked down on the poor. चलिए नेक्स्ट phrasal वर्ब देखते हैं जो क्या है look back on. Look back on का उर्दू में मतलब होता है पुरानी यादें ताज़ा करना। फॉर एग्जाम्पल, मैं अपने बचपन की यादें ताज़ा कर रहा हूँ। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज़ करेंगे। मैं अपने बचपन की यादें ताज़ा कर रहा हूँ। I am looking back on my childhood. एक और देखते हैं, अपने माजी की यादें मत ताज़ा करो। ये प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। अपने माजी की यादें मत ताज़ा करो।
Don't look back on your past life. चलिए नेक्स्ट phrasal verb देखते हैं जो कि है look अराउंड। Look अराउंड का उर्दू में मतलब होता है घूमना, यानी किसी जगह पर घूमने जाना। फॉर एग्जाम्पल, मैं गांव में घूम रहा हूँ। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज करेंगे। मैं गांव में घूम रहा हूँ। I am looking around the village. एक और देखते हैं। चलो कराची घूमने चलते हैं। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। चलो कराची घूमने चलते हैं। Let's go to look around the Karachi. चलिए नेक्स्ट phrasal verb देखते हैं जो कि है look ओवर। Look ओवर का उर्दू में मतलब होता है जल्दी से पढ़ लेना, यानी ध्यान से ना पढ़ना बल्कि सरसरी नज़र डालना। फॉर एग्जाम्पल, इम्तिहान से पहले जल्दी से किताब पढ़ लो। ये प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे। इम्तिहान से पहले जल्दी से किताब पढ़ लो। Look over the book before the exam. एक और देखते हैं। उसने अखबार को जल्दी से पढ़ा। ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसमें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। उसने अखबार को जल्दी से पढ़ा। He looked over the book. Phrasal verb की क्लास का डे थर्टी कंप्लीट हो गया है। प्रैक्टिस के लिए इस एक्सरसाइज को सोल्व करें और इसके आंसर कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें। अगर आप इस एक्सरसाइज के आंसर चाहते हैं तो आंसर शीट नेक्स्ट वीडियो में होगी। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।